hello students, आज की इस video mein हम कक्षा बारहवीं की जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर जो फुल बायोलॉजी है आपकी, उसमें दो अंक के जो क्वेश्चन आपके पूरी बायोलॉजी से बन सकते हैं उनके हम आज discuss karenge. दो ankeey question को उसके answer के साथ discuss karenge. तो ये video का पांचवा पार्ट है, आप देख सकते हैं इसके चार parts हमने बना दिए हैं जिसमें हमने दस दस करके चालीस क्वेश्चन discuss कर लिए थे। तो इस video mein हम दस क्वेश्चन और karenge, तो इस प्रकार से पचास प्रश्न आपके पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। और पिछले वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो उसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, वहाँ से आप link के माध्यम से video को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आगे देखते हैं। तो चलिए देख सकते हैं आप 40 क्वेश्चन तक हम पूरे कंप्लीट कर चुके थे। अब 41 से शुरू करके जितने भी क्वेश्चन अब बचे हैं इस video में हम discuss karenge. पेचिस रोग के कारण लिखिए। तो पेचिस रोग के कारण, यह रोग जल के द्वारा फैलता है। इसमें पेट में ऐंठन व दस्त होती है। पेचिस में मल के साथ रक्त तथा श्लेष्मा भी विसर्जित होती है। तो इस प्रकार से ये पेचिस होता है, इसके कारण ये है। और पेचिस रोग के प्रकार की बात की जाए तो पेचिस रोग दो प्रकार का होता है, बेसिलरी और एमीबिक। यह अधिक खतरनाक होता है, यह सिगेली डिसेंट्री नामक जीवाणु के द्वारा होता है। और अमीबिक जो पेचिस होती है वो यह सामान्य होती है और यह एंटामीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। तो इस प्रकार से दोनों को आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 42 है, मध्य प्रदेश के किन्हीं दो राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखिए। तो मध्य प्रदेश में दो राष्ट्रीय उद्यान है, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मंडला एवं बालाघाट में है और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में। तो इस प्रकार से ये राष्ट्रीय उद्यान आप याद रखिए। टेपिटम क्या है? टेपिटम क्या है? लघु बीजाणु धानी की सबसे आंतरिक परत टेपिटम होती है। यह विकासशील परागकणों को पोषण देती है। टेपिटम की कोशिकाएं सघन जीव द्रव्य से भरी होती हैं जो सामान्यतः एक से अधिक केंद्रकों से युक्त होती है। तो पूछा जा सकता है आपसे कि ऐसी कौन सी कोशिका है जो एक से अधिक केंद्रकों से युक्त होती है, तो टेपिटम इसका answer हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि टेपिटम क्या है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, एलर्जी क्या है? एलर्जी क्या है? ठीक है, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। एलर्जी, एलर्जी एक प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रिया या इम्यून रिस्पॉन्स है जो शरीर के संपर्क में होने वाले कुछ विशिष्ट पदार्थों के प्रति होती है। इन विशिष्ट पदार्थों को एलर्जेंस कहा जाता है। ये दुर्बल एंटीजन की तरह प्रभावी होते हैं। एलर्जी को अति संवेदनशीलता भी कहते हैं। एलर्जी उत्पन्न करने वाले प्रमुख पदार्थ परागकण, धूल, चौक, धुआं, उन पर फर की विभिन्नता वस्तुएं हो सकती हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है, औद्योगिक सूक्ष्म जैविकी किसे कहते हैं, समझाइए। विभिन्न प्रकार के आणविक आर्थिक महत्व के प्रमुख उत्पादकों का संश्लेषण औद्योगिक स्तर पर सूक्ष्म जीवों की सहायता से किया जाता है, जो औद्योगिक सूक्ष्म जैविकी कहलाता है। सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से कई महत्वपूर्ण उत्पाद बनाए जाते हैं, जैसे कि प्रतिजैविक, टीके, कार्बन, कार्बनिक पदार्थ, एंजाइम्स, ठीक है। तो ये होते हैं औद्योगिक सूक्ष्म जीव। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संकटग्रस्त जातियों से क्या समझते हैं? तो संकटग्रस्त जातियाँ होती हैं वे जातियाँ जो विलुप्ति की कगार पर पहुँच गई हैं, ठीक है, वे संकटग्रस्त जातियाँ कहलाती हैं। इसमें देख सकते हैं वे जातियाँ जिनका पृथ्वी पर अस्तित्व मनुष्यों द्वारा अथवा व्यापक विनाश के कारण अनिश्चित हो गया हो, संकटग्रस्त जातियाँ कहलाती हैं, जैसे काला हिरण, कस्तूरी मृग, गैंडा आदि। तो इस प्रकार से इनके उदाहरण भी आप लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अपघटक किसे कहते हैं? तो बेजीव जो मृत पौधे व प्राणियों के शरीर के जटिल कार्बनिक पदार्थों को विघटित करके सरल खनिज तत्वों एवं गैसों में बदलने का क्षमता रखते हैं, अपघटक कहलाते हैं, जैसे जीवाणु और कवक। ठीक है, इस प्रकार से आप इनको पढ़ते जाइए, याद करते जाइए। अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न हुई संतति को क्लोन क्यों कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अलैंगिक जनन में कोई भी एक जनक संतति पैदा करने के योग्य होता है, इस प्रकार संतति जनक की हूबहू नकल होती है, इसलिए अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न हुई संतति को क्लोन कहते हैं। अगला देख सकते हैं, संक्रामक रोगों के कारण लिखिए। तो संक्रामक रोगों के कारण लिख सकते हैं, दूषित जल व भोजन करने से, संक्रमित रोगी के संपर्क में आने से, संक्रमित रोगी के उपयोग किए हुए वस्त्र इत्यादि उपयोग करने से। तो ये आप कुछ कारण है, इसको आप याद कर सकते हैं, ये तो सिंपल से रहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, मधुमक्खी पालन के लिए कौन कौन से बिंदु महत्वपूर्ण हैं? तो कोई दो बिंदु आप इसमें से लिख सकते हैं, ठीक है, आप इसको पढ़ लीजिए और लिख लीजिए। उसके बाद देख सकते हैं अगला जो क्वेश्चन है, कट्टरपन्न प्रजाति किसे कहते हैं? कोई दो उदाहरण लिखिए। तो जो एंडेंजर्ड स्पीसीज होती हैं, ठीक है, जीवधारियों की भी प्रजातियाँ जिनके प्राकृतिक आवास नष्ट हो जाने से उनकी संख्या बहुत कम हो चुकी है, भविष्य में उनके पूर्णतः विलुप्त होने की संभावना है, उन्हें हम संकटापन्न प्रजातियाँ कहते हैं। इसे हम देव की पहले भी देख सकते देख चुके हैं, जैसे बाघ, गिर, सिंह, ठीक है, तो ये संकटापन्न प्रजातियाँ हैं। अगला देख सकते हैं, ये तो टोटल ट्वेंटी फिफ्टी फोर क्वेश्चन है जो इस video में, यानी कि इस video series में, पूरी video series में, तो पूरे हम इसमें आज discuss कर लेंगे। देख सकते हैं आप, मानव प्रजनन की क्रियाविधि की विभिन्न अवस्थाओं के केवल नाम लिखिए। तो ये अवस्थाएं इनको आप लिख सकते हैं। युग्मक जनन है, निषेचन है, भ्रूणीय विकास, ठीक है, भ्रूण विकास के बाद विदलन और ब्लास्टुला का निर्माण होता है, उसके बाद गैस्ट्रुला या तीन जनन स्तर का निर्माण, उसके बाद अंग अंग जनन या गैस्ट्रुला से शिशु का निर्माण, प्रसव और वृद्धि, इस प्रकार से ये पूरी अवस्थाएं आप लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, जैव सक्रिय अणु किन्हें कहते हैं, उदाहरण सहित बताइए। तो सूक्ष्म जीवों द्वारा उत्पन्न ऐसे अणु जो शरीर की, की कार्यकी को प्रभावित करते हैं तथा मानव कल्याण के उद्देश्य से उपयोग किए जाते हैं, जैव सक्रिय अणु कहलाते हैं। उदाहरण है इनकी साइक्लोस्पोरिन ए और स्टेटिन, ठीक है, तो इनको आप याद रखिए। और फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन है जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस video series का, इंटरफेरॉन के दो लक्षण लिखिए। इंटरफेरॉन के लक्षण हैं, ये ट्रिप्सिन के प्रति संवेदनशील होते हैं और इनका अणुभार बीस हज़ार से तीस हज़ार डाल्टन तक होता है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं टोटल 54 क्वेश्चन हमने दो अंक के पूरी बायोलॉजी के discuss किए हैं class 12th की। तो इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से याद करना और पूरे वीडियोस आप ज़रूर देखना, तभी आपके पूरे क्वेश्चंस कंप्लीट होंगे। तो अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं इस चैनल को तो कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। Thanks for watching.